जय माता दी दोस्तों, Jadui Totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि jaya ekadashi का व्रत साल 2024 में कब रखा जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि jaya ekadashi के व्रत का पारण किस समय किया जाएगा और इसकी पूजा विधि क्या रहेगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Jadui Totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, पुराणों में माघ महीने को बड़ा ही पुण्यदायी माना गया है। इस माह में स्नान और दान करना बेहद ही उत्तम माना जाता है। कहा जाता है कि माघ के महीने में स्नान, दान और व्रत का फल अन्य महीनों से अधिक मिलता है। इसके अलावा इस महीने में शुक्ल पक्ष की जो ekadashi आती है उसका विशेष महत्व है। माघ माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi को jaya ekadashi का व्रत रखा जाता है। इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा का विधान है। jaya ekadashi का जिक्र करते हुए शास्त्रों में बताया गया है कि जो भी व्यक्ति श्रद्धापूर्वक इस व्रत को रखता है तो उसे मृत्यु के बाद भूत प्रेत नहीं बनना पड़ता है, उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। व्रत रखने वाले व्यक्ति को jaya ekadashi के दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद विष्णु जी की विधिवत पूजा अर्चना करनी चाहिए। आप एक लकड़ी की चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर भगवान विष्णु जी की मूर्ति या प्रतिमा स्थापित करें। फिर विष्णु जी का विधिवत पूजन करें। उन्हें पीले चंदन, पीले फूल आदि अर्पित करें। हल्दी का तिलक करें, धूप दीप जलाएं। इसके अलावा पंचामृत या पीली मिठाई का भोग लगाएं। भोग लगाते समय तुलसी दल शामिल अवश्य करें। इसके बाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का एक माला जाप करें। आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, ekadashi की शाम को तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाना चाहिए। इसके अलावा भगवान विष्णु को इस दिन केले चढ़ाएं और केले चढ़ाने के बाद उन केलों को आप गरीबों में दान करें। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। चलिए अब जानते हैं कि साल 2024 में jaya ekadashi का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि jaya ekadashi का व्रत 20 february 2024 दिन मंगलवार को रखा जाएगा और ekadashi तिथि की शुरुआत 19 february 2024 की सुबह आठ बजकर उनचास मिनट पर होगी और ekadashi तिथि की समाप्ति 20 february 2024 की सुबह नौ बजकर पचपन मिनट पर हो जाएगी।
और ekadashi vrat पारण करने का समय 21 फरवरी को सुबह छह बजकर पचपन मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। और पारण के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय 21 फरवरी को सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर रहेगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।